गांव के लोग होते हैं ना, जिसका घर में चार पांच बेटियां होती हैं ना, उन लोगों के लिए तो मतलब उम्र कुछ भी हो जाए कोई मायने नहीं रखता है, क्योंकि वो अमेरिका में है। hello doston, आप सबको स्वागत करती हूँ मेरा sumann saha YouTube channel में। तो दोस्तों आज कोई कुकिंग नहीं, आज एक ब्लॉगिंग लेके आई हूँ, मेरी सहेली का एक कहानी लेके आई हूँ जो कि बहुत ही दुखद है। तो इन तक बने रहिएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। मुझे लगता है ये sachchi ghattna है एक्चुअली दोस्तों। तो जितना आ, मैं कहानियाँ या कोई ब्लॉगिंग करती हूँ जो कि वो sachchi ghattna पर रहता है, मेरा आसपास का होता है, तभी मैं शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ दोस्तों। तो दोस्तों ये एक मेरी सहेली का कहानी है जो कि उसका उम्र जब रहता है सोलह सत्रह साल, यूँ कहे तो मैट्रिक सिर्फ पास ही की थी। तो उसके बाद उसका एक रिश्ता आया जो कि अमेरिका से। तो जब रिश्ता अमेरिका से आया तो आ, क्या कहने, मतलब उसका घर वाले जो भी बहुत ही खुश हुए थे, क्योंकि यहाँ मतलब एक गांव का लड़की उसका रिश्ता अमेरिका से आया है, मतलब बहुत ही बड़ी बात। और वो भी इस्टाब्लिश्ड है लड़का, मतलब अच्छा घर खाता कमाता, मतलब सब कुछ मतलब ठीक है। तो इसके लिए सभी खुश थे, उसका पिताजी माँ सभी राज़ी हो गए, क्योंकि उन लोग चार पांच बहनें थे। तो दोस्तों जब चार पांच लड़कियां जिसका घर में होती है ना, तो उसका घर में सभी लोग चाहते हैं कि जल्दी जल्दी करके सब एक एक करके खाली हो जाए। और वो बड़ी लड़की थी, इसी कारण उसका सत्रह साल भी नहीं हुआ था, सोलह साल में ही मतलब उसका शादी का प्रपोज़ल आया और घर वाले भी मान गए, क्योंकि वो रिश्ता था अमेरिका का। तो ऐसे वो लड़की का शादी हो गई। तो लड़की का जो पति थे उनका पहले का बीवी का दो बच्चे थे, जो कि एक छः साल का और एक आठ साल का, पच्चीस साल उस लड़की से बड़े थे। तो क्योंकि वो बहुत इस्टाब्लिश्ड थे, अच्छा बिजनेसमैन थे और अमेरिका में रहने वाले थे, तो उसमें मतलब जो गांव के लोग होते हैं ना, जिसका घर में चार पांच बेटियां होती हैं ना, उन लोगों के लिए तो मतलब उम्र कुछ भी हो जाए कोई मायने नहीं रखता है, क्योंकि वो अमेरिका में है, इसीलिए और भी ज़्यादा। तो शादी तो हो गई अच्छी तरह से। तो लड़की लड़की भी कहीं ना कहीं मेरी सहेली खुशी थी, लेकिन फिर भी उसका मन में था कि जब शादी हो गई उसके बाद जब आई तो मन में था कि इतना उम्र का लड़का शादी हो गया, मतलब ऐसे था। तो फिर जब चली गई तो धीरे धीरे समझ में आया और सारी बातें बता रही हूँ दोस्तों। बहुत मतलब क्या बताऊँ, लोग माँ बाप जो हैं कभी-कभी ज़्यादा बच्चे रहते हैं, ज़्यादा लड़कियाँ रहती हैं घर में, तो समझते नहीं हैं और जल्दी जल्दी करके शादी कर देते हैं।
तो क्या हुआ, वो जब वो शादी होके गई तो दो बच्चों के साथ ही मतलब सारा दिन उनको स्पेंड करना पड़ता था और कहीं बाहर जाने का मौका नहीं मिलता था और कहीं बाहर लेके भी नहीं जाते थे पति। और कुछ भी अच्छा शॉपिंग मॉल या बड़े-बड़े जगह में जाना मतलब जैसे उसका अलाउड ही नहीं था, जैसे घर में ही रहना, बच्चों को संभाल। तब उसको धीरे-धीरे समझ में आया कि मेरा शादी हुआ है सिर्फ बच्चों को संभालने के लिए ही। और कहा गया था कि ठीक है तुम वहाँ जाके पढ़ लो, पढ़ लेना जो पढ़ाई की है अभी। तो वो कुछ भी नहीं, पढ़ाई भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं, सिर्फ वो खाना बनाती, बच्चों को संभालती, बच्चों के साथ रहती, यही उसका ज़िंदगी हो गया था। और तो बाद में धीरे-धीरे वो पता करनी चाहिए कि क्यों उसको बाहर नहीं ले जाया जाता है। तो और हमेशा चारों तरफ पर्दा में रहना पड़ता है, रूम का बाहर ही नहीं जाना है, क्यों? तो उसको फिर पता लगाने के बाद पता चला कि पहले की जो बीवी थी वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा खर्चीलू थी और बहुत मतलब खूबसूरत थी। इसी कारण से वो बच्चों के छोड़ के दूसरे रिश्ता चुन ली और दूसरा लड़का के साथ शादी कर ली। इसी कारण जब ये भी, मैं भी मतलब मेरा सहेली भी खूबसूरत थी, इसी कारण से उसको ना बाहर जाने को मिलता था और वो पत्नी बहुत खर्चीली थी बोल के इसको भी बाहर नहीं जा, ले जाते थे कि बहुत खर्चा ये ना करे और ना ही किसी का नज़र में पड़ जाए और, और ये भी पत्नी मेरा ज़िंदगी से चली जाए। तो इसी कारण उसको बंदी बना के जैसे रखा गया था। तो सारे जो बातें था रोज़ आए दिन का जो पति पत्नी का जो था, तो वो धीरे धीरे लिखने लगी, लिखते लिख छोड़ने लगी, सोशल मीडिया पर पोस्ट करने लगी। तो जो जब पोस्ट करती थी तो उसका जो पति था वो भी पढ़ता था, फिर घर आके भी बोलता था कि तुम कितना अच्छा लिखती हो ना, तुम कितना अच्छा जो सोशल मीडिया में पोस्ट की थी, बहुत अच्छा लगा मुझे, बहुत मेरा मतलब पढ़ के अच्छा लगता है। तो धीरे धीरे एक दिन उसका पति को और दोस्त जो थे वो लोग भी देखते थे। तो एक दिन एक दोस्त बोला, अरे यार तुम जो तुम्हारा पत्नी जो लिखती है तो पूरा कहानी तुम्हारा ही लिखती है, तुम्हारा ही बातें सब शेयर करती है, तुम किस तरीक़ा से अपना पत्नी को बंदी बना के रखे हो, अपना बच्चों को पालने के लिए रखे हो, इतना कम उम्र का लड़की का ज़िंदगी तुम बर्बाद कर रहे हो, सभी तो उसी में पोस्ट में लिखा रहता है। तो फिर उसका पति को जब समझ में आया कि सही में ये तो सभी चीज़ मेरा ही लिख रही है, मेरा ही पोस्ट कर रही है, तो बाद में वो उसका वो लिखना, वो सोशल मीडिया में पोस्ट करना, अपना ज़िंदगी के बारे में सभी कुछ बंद कर दिए।
बंद करने के बाद बेचारी बहुत उदास हो गई, बहुत उदास हो गई। तो फिर क्या करेगी, अमेरिका से अपना गांव आना, इंडिया में इतना दूर आना तो बहुत मुश्किल ही नहीं नामुमकिन था। तो कैसे आएगी, ना कोई चिट्ठी लिख सकती थी, ना कोई फ़ोन कर सकती थी, ना कहीं जा सकती थी, ना कहीं आ सकती थी। तो बहुत कसम में और बहुत दुखद ज़िंदगी जी रही थी। दोस्तों, सिर्फ खाना खाना पीना से ही ज़िंदगी पूरा अच्छा नहीं बन जाता है। थोड़ा सा बाहर निकल निकलो, थोड़ा सा किसी से अपना दुख शेयर करो, अपना थोड़ा बातें करो, तभी अच्छा लगता है। तो इसीलिए वो बहुत दुखी हो गई, बहुत दुखी हो गई। तो धीरे धीरे करके जब उस पति को और उम्र हुआ, जब एक बार पाँव फिसल के पाँव फ्रैक्चर हो गया, मतलब बेड में आ गया, तब तो क्या होगा, तब तो पत्नी को जाना ही पड़ेगा मेडिसिन लाने, कुछ करने कुछ करने। तो फिर वो उसको जाना पड़ा। तो गई, तो वो पहले से जब उस पति वो विदेश में, वो क्या जानेगी, कुछ भी नहीं जानती, हमेशा घर में तालाबंदी करके रखा था। तो बाहर निकली तो कहाँ मेडिसिन का दुकान है, कहाँ डॉक्टर का दिखाना है, क्या करना है, उसको कुछ भी मालूम नहीं था। तो बहुत परेशानी उठानी पड़ी। तो इसीलिए कहूँगी इस तरीका का पति को कि अगर पहले से नहीं दिखाओगे सब कुछ, तो नया जगह से एक औरत जो लड़की है शादी होके आएगी तो कहीं ना कहीं मुसीबत जब होगी तो कैसे क्या कर सकती है, नहीं कर सकती है, बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता पड़ेगा उसको। इसीलिए पहले से ही उसको कुछ ना कुछ दिखाना, हर चीज़ को समझाना, ये सब सही होता है। नहीं तो उसको मुश्किल हो गया। फिर धीरे धीरे वो सब सीखी, सब ये की, तब उस पति को रियलाइज़ हुआ जी आज जो सत्रह अठारह साल से मैं इस लड़की को बंदी बना के रखा हूँ, इस मतलब पत्नी का दर्जा दिया हूँ, लेकिन फिर भी इसका कोई फ्रीडम नहीं दी हूँ। ये जो मन का बात लिखती थी, पोस्ट करती थी, उसको भी बंद करके रखा हूँ, बहुत गलत किया हूँ। फिर वो पति उससे माफ़ी मांगा और बोला कि नहीं, तुम तुम्हारा पोस्ट लिखो, आज से तुम आ, कहीं भी जा सकती हो, कुछ भी कर सकती हो। मेरा इस कारण से ही मैं तुमको रोका था कि मेरा पहली पत्नी बहुत ही खूबसूरत थी, बहुत खर्चीली थी, मतलब मुझे फ़कीर बना के रख देती थी। इसी कारण से मैं तुमको उस मतलब उस गलतियों के शिकार में नहीं आन, आने देना चाह रहा था और उस तरीक़ा से बनना बनने देना नहीं चाहता था। मुझे मन में डर था कि कहीं तुम भी मुझे छोड़ के ना चली जाओ, इसी कारण से मैं तुमको ऐसे करके रखा था। तो दोस्तों, बाद में एहसास होने के बाद ज़िंदगी अच्छा से भी कट रही है। तो अब वीडियो को नहीं बढ़ाऊंगी, अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलूंगी नया ब्लॉगिंग या नया कुकिंग के साथ। Bye bye.